इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सभी काखरे मगदम है दावनगीरी में प्रेस कांफरेंस के दौरान राम सेना के मुख्या प्रमोद मुतालिक ने आज जुलाई को बेलगाम चलो का नारा दिया था और धंके दी थी कि तकरीबां 20,000 लोगों के साथ जो 20 हिंद तौदी तन्जिमो के कारकुन होंगे और पूरे मुलक भर से खास करनाटक रिखास कर करनाटक रियासत के सभी शहरों से आएंगे और बेलगाम चलो शीव पार को इंसाब दिलाने के लिए का नारा था जिस अंदाज में धंकी भरी चुनोती राम सेना के मुख्या प्रमोद मुतालिक के लोग जो जबरन गाडियों में बिठा कर लाए गए थे तकरिबान अफराद चुकोडी हुकेरी से ही दिखाई दे रहे थे बेलगाम शहर से तो कोई कदुका ही नजर आ रहा था लहाजा कुल मिला कर आज का राम सेना का चलो बेलगाम पूरी तरह से नाकाम हुआ सभी को यह अंदेशा था कि फिर खापरस्तों की जानिव से शहर के अमन आमान को नुकसान पहुंचाया जाएगा पर पुलिस इंतजामिया ने इतना बहतरीन और जबरदस्त अंदाज में काम किया काम को अंजाम दिया कि बेलगाम चलो कहीं नजर ही नहीं आ रहा था सीपी एड ग्राउंड में तकरीबन तीन सो के करीब अफराद जमा हुए थे जो मुतालिक जिंदावाद के ही नारे लगाते नजर आरे शीव पार के घर के लोग भी यहां पर मौजूद थे उन्हें बुलाया गया था काफी देर तक लोगों के आनने का इंतजार जमा होने का इंतजार किया गया और आखिर में दो पहर ढ़ाई बजे बेलगाम डिसी दक्तर के सामने प्रमोद मुतालिक और दिगर चार अफरादों के साथ अपना मुतालबा पेश किया प्रमोद मुतालिक ने पुलिस इंतजामिया पर इलजाम लगाया लगाते हुए कहा के पुलि जिंहें दारी से बच्टे रहें ऐसे हैं का इंका इंका ये भी कहना है कि दो दो बार अफरियाद करने के वावजोद हमें इनसाफ नहीं मिला हम रहा और शियु उपपार भुद कुछी नहीं कि बल्कि उसका कत्ला है सामिंद का कैना है कि पुलीस दिशाभूल कर रही है जल्द बेलगाम जल्या बंद करते हुए सकत एचजाज करेंगे ऐसा फिर से प्रमोद मुतालिक ने धंकी भरे लहजा इस्तमाल किया एक और इल्जाम प्रमोद मुतालिक ने लगाते हुए कहा कि बेलगाम शहर के कतल खानों में बंगलादेश के मुसल्मान काम कर रहे हैं ऐसा इने नजर आ रहा है इने कहां से नजर आ रहा है और कहां से इनके पास यह इत्तरा और इन्फॉर्मेशन इनके पास है वो तो मालूम नहीं लेकिन इन्होंने ये इल्जाम बड़े वाज़ तोर पर कहा कि मुसल्मान वो भी बंगलादेश के हैं जो यहां के कतल खानों में काम कर रहे हैं सिर्फ तहकीक भी उनका कहना है कि सिर्फ तहकीक ही करने वाले पुलिस अफसर और डी सी आने वाले हालात के लिए जिम्मेदार रहें गे ऐसा भी रामसेना के मुख्यानिका बेलगाम के तमाम लोगों को भी मुबारक बाद के किसी भी तरह की अफवा पर या फिरकापरस्तों के ऐलान को नजर अंदाज कर शाहर के अमन और अमान को बरकरार रखा बेलगाम एक अमन पसंद शाहर है और हम सब ही की जमेदारी है कि अमन को कायम रखे लिहाजा शर्पसंदों पर नजर रखे और शर्पसंदों का साथ ना दे हाद देखने के लिए शुक्रिया लाफिस च्तिश पर शर्फसंदों करे अमने में में रखे और वचुक्ताना साहर रखे सर शोईया है बेलगाम पार शर्पसंदों को वर का थे अमने में के अरी क 먼저 हुआ है टलाने में ऑ रखे विए को जी बहां से बहाद है